दोस्तों, कल नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बैकफुट पर लाकर खड़ा कर दिया। हुआ यूँ कि कल नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का उद्घाटन था और उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने करना था। और प्रोटोकॉल ये बोलता है, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री सबसे एंड में बोलेंगे और उनसे पहले जिन लोगों ने बोलना है वो बोलेंगे। और हुआ भी ऐसे ही, नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी से पहले बोले। और आपको पता ही है, इलेक्शन जब कैंपेनिंग थी तब भी नीतीश कुमार को साथ रखते थे प्रधानमंत्री और नीतीश कुमार उनसे पहले बोलते थे। और नीतीश कुमार इतना सब बोल जाते थे, जितने भी स्कीम्स हैं उनका सबका क्रेडिट खुद ही ले जाते थे, तो प्रधानमंत्री के लिए कुछ बोलने के लिए बचता ही कुछ नहीं था। तो एक वक्त ऐसा आया कि प्रधानमंत्री ने नीतीश कुमार को अपने प्रोग्राम्स में लेना बंद कर दिया, जिसके कारण काफी विवाद भी उठा। और कल सरकारी प्रोग्राम था, केंद्र में इनकी सरकार है, नीतीश कुमार गठबंधन के सहयोगी हैं, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि प्रधानमंत्री उद्घाटन करने जाएँ और नीतीश कुमार ना जाएँ। अगर नीतीश कुमार जाएँगे तो वो बोलेंगे, अगर बोलेंगे तो पहले बोलेंगे। और हुआ भी यूँ ही, नीतीश कुमार ने जो बोला, जब आप वो भाषण सुनेंगे, प्रधानमंत्री का चेहरा और जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी वो दोस्तों देखने वाली थी। क्या बोला नीतीश कुमार ने, सबसे पहले आप उनका भाषण सुनें।
देना जरूरी है ताकि सब लोग जान लीजिए, पुरानी बातों को भी जान लीजिए, कैसे बना, किस तरह से बना, ये सब भी। और फिर 2010 में वर्ष में हमारे अनुरोध पर नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु लोकसभा में बिल पारित किया गया। जब बहुत बार बार हम कह रहे थे तो अंत में वहाँ पर था, और उस समय तो सरकार दूसरे की थी, लेकिन हम लोगों ने इतना ज्यादा कहते रहे और उसके बाद फिर एक बार वो लोग वहाँ पर इसको लाए लोकसभा में। फिर राज्य सरकार पारित किया था कि इसको हम कराएँगे, तो फिर राज्य सरकार ने नालंदा विश्वविद्यालय के लिए भूमि एवं सभी चीजों को केंद्र सरकार को ट्रांसफर कर दिया और विश्वविद्यालय का काम धीरे-धीरे करके बढ़ता रहा और वर्ष 2014 से थोड़ी पढ़ाई शुरू हो गई है।
तो दोस्तों आपने देखा, नीतीश कुमार ने नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का सारा क्रेडिट यूपीए सरकार को दे दिया। उन्होंने बोला ये लोकसभा में यूपीए सरकार ने बिल पारित किया था, उसके बाद उन्होंने भूमि दी, फिर पैसा दिया और उसके बाद नालंदा यूनिवर्सिटी बनने का कार्य शुरू हो गया। दोस्तों, जो मोदी जी की जो फितरत है, जो उनका बिहेवियर है, जो उनकी आदत है, वो सारा क्रेडिट खुद लेने की है। मोदी जी के करैक्टर के साथ नीतीश कुमार का यूपीए को क्रेडिट देना, वो उनके करैक्टर के साथ ठीक नहीं बैठा। दोस्तों, ये जो नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय, ये जो उसका खोलने का जो प्रोग्राम था, उसको ठीक करने का जो ये प्लान था, ये एपीजे अब्दुल कलाम साहब का था। उनके मुताबिक नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय तो यहां पहले से ही था, और यहाँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर के लोग बच्चे यहाँ पढ़ने आते थे। उस जमाने में जब यातायात के इतने साधन भी मौजूद नहीं थे हिंदुस्तान में, तब भी वो बाहर से कई कंट्री से आते थे। और nitishkumar ने अपने भाषण में भी ये बोला कि प्रेजेंटली 16 देशों के 400 विद्यार्थी यहाँ पढ़ रहे हैं। लेकिन जब कल प्रधानमंत्री का अधिवेशन होना था, भाषण होना था, तो उन्होंने सारा क्रेडिट खुद लेना था, लेकिन nitishkumar ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सारे मंसूबों पर पानी फेर दिया। दोस्तों, आपने देखा जब मंगलयान भेजा गया मंगल ग्रह पे, तो तब भी ये बातें उठी, मोदी है तो मुमकिन है। अरे मंगलयान गया, जिन्होंने साइंटिस्ट ने भेजा, तो मोदी है तो मुमकिन है। 2014 में जब इनकी सरकार बनी तो इन्हीं के लोगों ने, इन्हीं की IT cell के लोगों ने ये अफवाह फैलानी शुरू कर दी कि असली आजादी अब मिली है, असली आजादी अब मिली है। हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने प्राणों की आहुति दे दी हमारे भारतवर्ष को आजाद कराने के लिए, और बीजेपी के लोगों ने बोलना शुरू कर दिया था असली आजादी 2014 के बाद मिली है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नालंदा यूनिवर्सिटी का क्रेडिट भी खुद लेना था, लेकिन nitishkumar ने उनके सारे मंसूबों पर पानी फेर दिया। दोस्तों, हमने देखा कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2014 तक बड़ी ज्यादा सरकारें रहीं, उन्होंने बड़ा काम किया, बड़ी डेवलपमेंट्स हुई, कईयों के टेन्योर में कुछ ज्यादा हुई, कईयों में कुछ कम हुई, बड़े ज्यादा प्लान्स बने, बड़े ज्यादा प्रोग्राम्स हुए, कुछ पास हुए, कुछ फेल हुए, जो होता भी है। लेकिन ये हमने पहली सरकार देखी 2014 के बाद जो कह रही है जो हुआ 2014 के बाद हुआ, जो डेवलपमेंट हुई, जो विकास हुआ 2014 के बाद हुआ। अरे क्या विकास हुआ? आपने नोटबंदी का सबसे बड़ा घोटाला किया और आप उसको विकास बोलते हैं। जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स का घोटाला जो सामने आया, कई कंपनी से आपने लाखों करोड़ों का चंदा लिया और दवा कंपनीज जिनके सैंपल फेल हुए टेस्ट में, उनसे पैसे लेकर उनके तो दवा आपने मार्केट में उतार दी, तो आप कह रहे हैं विकास हुआ, ये आपने डेवलपमेंट की। और अब जो नीट का जो एग्जाम हुआ उसमें लाखों करोड़ों का घपला आपने किया, पेपर लीक कर दिए, और आप कह रहे हैं जो भी हुआ 2014 के बाद हुआ। दोस्तों, आज उसी पुरानी परंपरा के तहत नालंदा में मोदी जी का भाषण होना था और मोदी जी ने सारा क्रेडिट खुद लेना था, लेकिन nitishkumar ने यूपीए की तारीफ कर कर मोदी जी के उस सारे मंसूबे पर पानी फेर दिया। और अब ये कोई नहीं नकार सकता कि नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना में यूपीए का योगदान है। दोस्तों, जब से केंद्र में सरकार बनी है, nitishkumar बार-बार ये कह रहे हैं अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा। और हमने जब भी देखा है, जब उन्होंने ये बार-बार कहा है कि अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, वो फौरन कहीं दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, किसी दूसरे संगठन के साथ चले जाते हैं। और उनका ये अब बार-बार बोलना कि अब वो कहीं नहीं जाऊंगा, ये एक इंडिकेशन है कि अब वो बहुत जल्द कहीं जाना चाहते हैं, कहीं जाने की फिराक में है। दोस्तों, जब से केंद्र सरकार बनी है, जब से मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है, हम देख रहे हैं बिहार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा और nitishkumar के जो बिहेवियरल चेंजेस हम देख रहे हैं, उससे यही अंदाजा लगाया जा सकता है कि गठबंधन में और खासकर बिहार में सब कुछ नॉर्मल नहीं है, सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। और जो मोदी जी का बयान नालंदा विश्वविद्यालय अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में कि यूपीए सरकार ने इसके लिए पैसा दिया था, बिल पारित हुआ था, ये डायरेक्ट उन्होंने निशाना लगाया है मोदी जी पर और खासकर उनके लोगों पर जिन्होंने ये बोलना शुरू कर देना था नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के उद्घाटन के बाद कि देखो मोदी जी विश्व गुरु हैं, उनकी बदौलत नालंदा विश्वविद्यालय का उद्घाटन हुआ है। पहले तो वो खंडर था, ये मोदी जी ने उद्घाटन करवाया है और ये आम जन तक पहुंच जाना था और पहली सरकारों का क्रेडिट फिर मोदी जी ने ले लेना था। आज के लिए इतना ही, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।